Hello friends, welcome back to the channel. मेरा नाम दीपाली है और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल निशा दीपाली में। और आज के वीडियो में हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं परफेक्ट 2 kg का बटर स्कॉच केक की रेसिपी। इसे मैंने अपनी मम्मी पापा के एनिवर्सरी में बनाया था। आप इसे किसी ओकेजन में बना सकते हैं, like birthday party, anniversary party या किसी भी ओकेजन में। ये 2 kg का परफेक्ट बटर स्कॉच केक है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर में ज़रूर करें और चैनल पर पहली बार आया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो में काफ़ी सारे टिप एंड ट्रिक हमने दिए हैं आपको परफेक्ट 2 kg का बटर स्कॉच केक बनाने के लिए। और इस वीडियो में मैंने आपके साथ ये भी शेयर किया है कि घर में ही chikki कैसे बनाएं ढेरों टिप्स के साथ। तो अगर आप इस वीडियो को एंड तक देखेंगे तो आपको काफ़ी सारी टिप्स एंड ट्रिक्स मिलेगी। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो अभी यहाँ पे मैंने सबसे पहले लिया है एक स्टील का प्लेट या थाली और उसमें मैं लगा रही हूँ घी, बटर जो भी आपके पास उपलब्ध हो आप वो लगाएं। अब यहाँ पे एक पैन में मैं डालूंगी आधा कप चॉप किया हुआ काजू। आप चाहे तो बादाम, किशमिश या रेंस या अखरोट, पिस्ता या मूंगफली भी ले सकते हैं। जैसे ये थोड़ा सा गोल्डन हो जाए मैं इसमें डालूंगी आधा cup plus 1 tablespoon sugar. आप शुगर के बदला जागरी यानी कि गुड़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, परफेक्ट बनता है उससे भी chikki. तो अब शुगर मेल्ट हो रहा है सेंटर में, तो साइड के शुगर को भी सेंटर पे लाएंगे। अगर आप ये प्रोसेस नहीं करते हैं ना तो बीच का शुगर क्या है ना जल जाएगा और साइड का कैरमलाइज नहीं हो पाएगा, टेस्ट गंदा आएगा। तो अभी शुगर जो है कैरमलाइज हो चुका है। तो अब इसमें आधा छोटा चम्मच घी डालूंगी और रोस्ट किया हुआ काजू डालूंगी। जैसे कि मैंने पहले ही बताया, आप काजू के बदले अपने मनपसंद नट्स ले सकते हैं। अभी गर्मा गर्म अपनी इस chikki को हम प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे और औखली या फिर जो कुटनी होती है मोटो पेस्टल के मोटो से हम इसे प्रेस करते हुए फैला लेंगे। इमीडिएटली आपको करना है और इसे 30 मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। 7 इंचेस के मोल्ड में बटर पेपर डाल के ग्रीस करेंगे और 2.5 कप प्रीमिक्स से बैटर बना के इसमें डाल देंगे। प्री हीटेड पैन में इसे रखेंगे, ढक कर इसे 40 से 50 मिनट तक बेक कर लेंगे। अब ये बेक हो गया है और ये अच्छे से ठंडा भी हो चुका है। तो अभी इसे डिमोल्ड करके बटर पेपर निकालेंगे और इसे 4 लेयर में डिवाइड करेंगे। डिवाइड करने के लिए पहले मार्क लगाएंगे सैटिन नाइफ से और फिर इसे डिवाइड करेंगे। एकदम सॉफ्ट स्पॉन्जी केक बना है। आपको नहीं मालूम केक स्पॉन्ज कैसे बनाना है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, जाके चेकआउट कर लीजिए। तो अभी देखिए इस तरीके से 4 लेयर कट करूँगी मैं, क्योंकि हम यहाँ पे बना रहे हैं tall cake और ये डिज़ाइन ना tall cake में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। तो आप भी इस बार tall cake ज़रूर ट्राई करें। बोर्ड को क्लीन करेंगे और उसमें रखेंगे केक की फर्स्ट लेयर। पहले तो बोर्ड में आप क्रीम लगाएं थोड़ा सा और फर्स्ट लेयर रख दें।
उसके बाद उसे सोक करेंगे शुगर सिरप से। शुगर सिरप बनाने के लिए आधा कप पानी में 4 चम्मच हमने शक्कर को घोल लिया है। उसे अच्छे से सोक करेंगे, उसमें थोड़ा सा क्रीम लगाएंगे। ये बची हुई क्रीम है, पिछले वीडियो में मैंने बताया था बची हुई क्रीम को कैसे स्टोर करना है, तो मैंने उसी को स्टोर करके रखा था। फिर उसके ऊपर डाला है प्रलाइन, और सेकेंड लेयर को शिफ्ट होने में या फिर स्टेबल होने में प्रॉब्लम ना हो इसलिए थोड़ा सा क्रीम और डाल के उसे स्प्रेड किया है। अब देखिए सेकेंड लेयर भी रख के सोक करेंगे, बची हुई क्रीम डालेंगे, और मैंने अभी बनाई वाली क्रीम भी डाली है। उसमें ना थोड़ा सा मैंने लिक्विड येलो कलर मिलाया है ताकि हल्का सा येलोइश कलर आए। फिर डालूंगी प्रलाइन और थोड़ी सी क्रीम डाल के इसे भी अच्छे से स्प्रेड कर देंगे ताकि थर्ड लेयर हमारी स्टेबल रहे, हिले ना। अब साइड की क्रीम को भी एक बार स्प्रेड करेंगे ताकि हमारे जो केक है वो परफेक्ट लाइन में बने, स्ट्रेट बने, टेढ़ी मेढ़ी ना बने। अब इसे भी सोक करेंगे। तो अब इसमें डालूंगी मैं ताज़ा वाली क्रीम अच्छी क्वांटिटी में, यानी कि अभी जस्ट बनाई वाली क्रीम। अच्छे से स्प्रेड करूँगी, थोड़ी सी प्रलाइन डालूंगी और फिर थोड़ी क्रीम डाल के इसे स्प्रेड कर लूँगी। अब रखेंगे हमारी टॉप लेयर यानी कि फाइनल लेयर, जिसका डॉम शेप मैंने निकाल दिया है। सोक करेंगे, साइड की क्रीम को प्लेन करके ऊपर भी थोड़ी क्रीम डाल के हम इसे क्रम कोट करेंगे। अब ऊपर में थोड़े अमाउंट में क्रीम लगा के अच्छे से इसे क्रम कोट कर लेंगे। और अभी तक हमारी जो क्रीम है अच्छे से स्टेबल है। अगर आपको भी ऐसे स्टेबल क्रीम बनानी है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, परफेक्ट क्रीम कैसे बनाते हैं वहाँ जाके आप चेक कर सकते हैं। परफेक्ट आइसिंग की भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। देखिए इस तरीके से आपको एकदम अच्छे से क्रम कोट कर लेना है। अगर आपकी जो क्रीम है वो मेल्ट हो रही है तो आप अपने केक को ना कुछ देर के लिए लगभग आधे से पौन घंटे के लिए फ्रिज में रख सकते हैं। लेकिन मेरी क्रीम मेल्ट नहीं हो रही है तो अभी साइड में हम लगाएंगे क्रीम। तो जहाँ जहाँ भी आपको केक का बेस दिख रहा है, ब्राउन दिख रहा है, वहाँ वहाँ आप क्रीम थोड़ा थोड़ा करके लगाएं, एकदम ज़्यादा एक साथ ना लगाएं, थोड़ा थोड़ा करके क्रीम लगा लें जहाँ जहाँ आपको बेस दिख रहा है। और अगर आप बिगनर्स हैं, आपको नहीं आता क्रम कोटिंग करना, आपको नहीं आता फाइनल कोटिंग करना, तो बिगनर्स के लिए एक अलग सेपरेट वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप जाके चेकआउट करें। तो अभी यहाँ पे एक स्क्रैपर से, स्क्रैपर नहीं है ये नॉर्मल खड्डा से साइड को हमने प्लेन कर लिया है। और बाहर ऊपर में जो बाहर निकली हुई क्रीम है ना उसको सेंटर में लाते हुए क्लीन करेंगे। लेकिन यहाँ पे देखिए अच्छे से क्लीन नहीं हुई है तो क्रीम थोड़ा और डाल के हम इसे अच्छे से क्लीन कर लेंगे लाइक this. जैसे कि आप देख सकते हैं एकदम अच्छे से क्लीन कर लिया है। अब 2/3 पार्ट में यानी कि सामने की ओर एक छोटा सा मैंने सी डेकोर कर लिया है, लाइन खींच लिया है सी की, जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं। और छोटे वाले पार्ट में मैं डाल रही हूँ प्रलाइन, बचा हुआ बटर स्कॉच प्रलाइन। डेकोरेशन पूरा आप अपने अनुसार कर सकते हैं। आप चाहें तो प्रलाइन के बदले वाइट चॉकलेट को मेल्ट करके या न्यूट्रल जेल में अपने मनपसंद कलर या फिर येलो के कॉम्बिनेशन में कलर जैसे कि पिंक, red, yellow combination colour का ड्रिपिंग कर सकते हैं। अभी देखिए यहाँ पे हम N1 nozzle से मैंने यहाँ पे रोजेट्स बना लिए हैं। सेंटर में रखना है नोज़ल और उसको बस घुमा देना है, तो ऐसे रोजेट्स बन के रेडी होते हैं। और अब यहाँ पे क्लोज स्टार नोज़ल में भी मैंने येलो कलर डाल दिया है और जहाँ स्पेस ज़्यादा है वहाँ पे रोजेट्स बनाएंगे छोटे छोटे, और जहाँ स्पेस नहीं है वहाँ स्टार्स बनाएंगे। 4 से 5 मैंने यहाँ पे N1 nozzle से रोजेट्स बनाए हैं और बाकी जितने भी स्पेस थे मैंने क्लोज स्टार से कंप्लीट किया है। यहाँ पे मैंने वाइट क्रीम में थोड़ा सा yellow liquid food colour add किया था, जेल वाला नहीं, लिक्विड वाला ऐड किया था और ऐसी सुंदर कलर बन के रेडी हुई थी। जैसे कि आप देख सकते हैं लिक्विड कलर ऐड करने के बाद भी क्रीम स्टेबल है, इसके आप देख सकते हैं। और साइड में जो ड्रिपिंग है वो मैंने कैरमल सॉस से किया है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाके देख सकते हैं कि कैरमल सॉस कैसे बनाना है और कौन कौन से इंग्रेडिएंट्स लगते हैं, ये सारे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख दिया है, आप ज़रूर जाके देखें इस तरीके से। और साइड में ना मैंने एक बॉर्डर दिया है स्टार का ऊपर में ही, बहुत सुंदर लगता है गाइस। आप इसे एनिवर्सरी पार्टी में, बर्थडे पार्टी में, किसी भी ओकेजन में एक बार ज़रूर ट्राई करें। आप बार बार ट्राई करेंगे केक को, क्योंकि जितना ये खाने में टेस्टी है उतना ही इसका डेकोरेशन है. और आप अगर डेकोरेशन कम करना चाहते हो तो you can do, आप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब देखिए N1 nozzle लिया है मैंने और नीचे में बना रही हूँ मैं स्वर्ल। यस, अब मैंने फर्स्ट टाइम बनाया because मैं भी ज़्यादा केक नहीं बनाई हूँ अभी तक, तो फर्स्ट टाइम में ही काफ़ी अच्छा बना। तो इसे बनाने के लिए ना आपको क्या करना है, N1 nozzle को में ही आपको येलो क्रीम भरना है। नीचे में पहले आपको इसे लेफ्ट तरफ ले जाना है, फिर आपको राइट, आगे पीछे करते हुए इस तरीके के स्वर्ल बनाना है। जैसे कि बस आप वीडियो को देखें आपको समझ में, देखिए आगे पीछे आगे पीछे। मेरी क्रीम इतनी स्टेबल है कि ये स्वर्ल टूट रही है। तो आगे पीछे करते हुए आपको 4-5 बनाने के बाद थोड़ा सा वेट करना है and then you can make. जैसे कि आप अभी देख सकते हैं वीडियो में मैंने बना लिया और ये केक काफ़ी ज़्यादा टेस्टी ब्यूटीफुल बन के रेडी हुई है। जहाँ भी इसमें से आपको दिख रही है आप स्टार्स बनाएं। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर ज़रूर करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करें। वीडियो को एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत thank you. और ऐसे ही मेरे साथ हमारे साथ जुड़े रहिए काफ़ी सारे रेसिपीज़ के लिए। चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए happy cooking and try this cake right now.